हेलो फ्रेंग्स आज मैं आपके लिए वेट लोस करने का ऐसा तरीका लेके आये हूँ ना जिसके लिए आपको एक रूपे खर्च करने के जरुवत नहीं है और आपका जो वेट है वो इतनी तेजी से कम होगा जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते हैं तो आजकल के दौर में हमारा खान-पन बहुत ही चेंज होता जा रहा है। आज कर लोगों को जंक-फूत इतना जयादा पसंद होता है कि घर कर खाना ज्यदा पैफर नहीं जंक फूट काना ज्याद़ करते हैं proto neighborhood जंक फूट करते मिलें जोती हैं गाहिं किसयी बहुत ब्छेल उनको उनको बहुत हे ज्याद़ शौक होता जंग फूट काने more लेकिन the के लिए आज हम आपके लिए बहुत ही आसान उपाई लेके आए है पूरा वीडियो बिना स्किप करें जरूर देखे ताकि आपको ध्यान से सारा वीडियो समझ में आए और उसके लावा अगर आपको वीडियो ये यूसफुल लगता है तो प्लीज प्लीज जाजर से जादर लोगों तक इसको पहुचाए ताकि सभी को इसका फाइदा मिले तो डैमो के तोर पे पहले हम आपको ये बता देते है किस तरीके से हमारे शरे में फैट जो है वो जमता है तो उसके लिए हमने ये दो बॉटल ली है काच की करना क्या है ये हमने घी लिया है तो ये घी को हम बॉटल में अच्छे से लगा दिंगे किसी भी जार में अप ले सकते हो इस तरीके से चेक करने के लिए यहां पर हम आपको बता रहे हैं अगर आपको विश्वास नहीं आता है तो आप घर पर खुद भी कर सकते हो तो देखिए इसमें हमने घी अच्छे से लगा लिया है disp terms to insert śतन colder all- podría जार 2 दोनों ही जार में हमने अच्छी से फास्ति को लगा लिया है और यहगी हमने जमा वहां घी लिया है इसको लगाने के लिए तो एक हम जार में पानी לucci यह हमनी हलका गुण गुणा पानी होता है उन्से हलका सा जादा गर लिया है बहुत सब्. खौलतवा पानी नहीं लेना है ऐसा पानी लेना है कि जिसको आप टच कर सके पानी पूरा भर के आपको दिखा रहे हैं इसमें धक्कल लगा देंगे तो देख सकते हैं कैसे बबल्स की तरह बनके घी पूरा उपर की साइड आ रहा है और अपना फी पिगलता जा रहा है अब दूसरे जाय एन उसमें डालें थंडा पानी इसको हों पूरा भर देंगे तो इसको हम धग र tolerance गोल कच सकते आपकर सामने ही दूनों की सिक्ते है एक में हमने हलका गरम पानी डाला है इंगलता या उसमें एकदम तेरे से ऐसा जो घी था वो सारा बिगल गया और दूसरे मे धम्र के तरह देख सकते हैं। इसको आप आपने बॉड़ी की तरह भी अधियुम कर सकते हैं। अगर गरनी सरे लिटे आप तो इस तरह के से इस जयघर में जम हुआ है. और अगर उसी की जगा पे अगर आप कुछ भी फैटी खाते हो और उसके बाद हलका गरम पानी पी लेते हो ना तो इस तरीके से आपके बोडी से सारा जो फैट है वो पिगल जाता है और पेट साफ करने में सब निकल जाता है तो फ्रेंड्स ये डेमो दिखाने का सिर्फ हमा दिन में 2 वार अप गरम पानी को ले वह सकते हैं और दूसर अपको लेना है रात को खाना खाने के बात यानि सोते वक्त और वे अपको कुछ नहीं घाना है रात को जाने पानी को तो और ध्यान रखे पानी हमें एकदम खौलता हुआ नहीं लेना है हमें अपने अंदर की चिज़ों को गलाना नहीं है सिर्फ हमें फैट को उसमें से पिगलाना है तो पानी इतना ले कि आप उसको छू सके तो अगर आपको खटे डिकार गैस कब जिसके परिशानी ह होगी सब भी दूर हो जाएगी मोटापे के साथ अगर आप कुछ ऑईली खा लेते हैं जंक फूट खा लेते हैं तो उसके बाद भी आप यह हलका गरम पानी पी सकते हो जिससे कि आपके शरी में चरबी ना जमें ध्यान रखे जब भी आप कुछ जंक फूट खाये तो उस स हलका गरम पानी पीना है आपको नॉर्मल या फि serait फंडा पानी नहीं पीना है तो यह आपको दिखा भी देखते है कि बिल्कुल भी इसमें से घी हमारा मैल्ट नहीं हुआ है देख सकते हैं वैसे कि वैसे घी है बलकी पूरा और जंब गया ए यह बिल्कुुल भी सनन navy रहा तो यह देखिए तो यह हमारा पानी के साथ निकल गया है तो सेम आपके जो पेट है शरीर है उसमें भी ऐसे ही होगा जो सारा फैट है न वह इस तरीके से एक साथ आपका टॉयलेट के जरीए निकल जाएगा और ऐसा नहीं है कि 100% ही आपको जो बॉड़ी से सारा फैट हो नि निकल जाएगा उसकी हम आपको पूरी गयरंकी देते है तो यह जो हमारा तरीका है हमारा खुद का अजमाय हुआ है हमने खुद मैसूस किया है गरम पानी पी के देखा है और हमने इसका रिजल्ट देखा है कि तुरंत ही फाइदा मिलता है कुछी दिनों में शरीर जो है व पहले ही बता चुके है जब आप रोजाना उसको खाना शुरू करते है तो आपको शरीर में नुकसान करता है आपको शरीर में चर्वी जमाता है मोटापा बढ़ाता है तो यह बहुत ही पावरफुल ट्रेक है आप इसको जरूर अजमाएं आप अजमाओं के तभी आपको पता चलेगा और अगर आपको पसंद आई वीडियो तो प्लीज एक लाइक और शेयर जरू कर दीजेगा चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरू करें लेटेस वीडियो के लिए घंटे पर क्लिक करना ना भूले कमेंट करके में जरू बताए कि आपको यह वीडिय कैसी लगी अब आपको भी लेंगे एक नए वीडियो के साथ अपके वीडियो देखने के लिए थैंक यू